जिला स्तरीय राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का हुआ आगाज। धौलपुर में जिला स्तरीय राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का शुभारंभ आर ए सी ग्राउंड से हुआ। जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल सहित अन्य अतिथियों ने ध्वजारोहण कर खेलों की विधिवत शुरुआत की। नगर परिषद सभापति खुशबू सिंह ने खेलों के उद्घाटन की घोषणा की। इस दौरान खिलाड़ियों ने आर ए सी बैंड की धुन पर मार्च पास्ट किया। कार्यक्रम के दौरान जिला कलेक्टर ने संबोधित करते हुए कहा कि राज्य सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में खेल प्रतिभाओं को निखारने तथा उनको राज्य व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बनाने के लिए तैयार करने के उद्देश्य से राजीव गांधी ओलंपिक खेलों की शुरुआत की। जिला स्तरीय खेलों में उनचास टीमों में से पाँच सौ चौवालीस खिलाड़ी विभिन्न छह खेलों के लिए शामिल हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि हार जीत खेल के दो पहलू हैं। इस दौरान पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह ने कहा कि सभी खिलाड़ी पूर्ण जोश के साथ खेलें। खेलों से टीम भावना से काम करने की भी शिक्षा मिलती है, जो कि आगे जीवन में बहुत काम आती है। खेलों के दौरान स्कूली छात्राओं ने सांस्कृतिक कार्यक्रमों के अंतर्गत रंगारंग प्रस्तुति दी। खिलाड़ियों को दिलवाई शपथ, सफेद कबूतर छोड़कर दिया शांति का संदेश। जिला कलेक्टर ने खेलों की शुरुआत से पूर्व खिलाड़ियों को खेल भावना से खेलने की शपथ दिलवाई। उन्होंने खिलाड़ियों को राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर खेलों में नाम रोशन करने का आह्वान किया। इस दौरान जिला कलेक्टर सहित अन्य अतिथियों ने शांति के प्रतीक के रूप में सफेद कबूतर आजाद कर जिले में सुख शांति की कामना की।
आज के इस जिला स्तरीय उद्घाटन समारोह में मौजूद जिले के मुखिया माननीय कलेक्टर साहब, एस पी साहब, ए डी एम साहब, एस डी एम मैडम, सी ओ साहब, उपस्थित अन्य मेरे साथी अधिकारीगण, सभी टीचर्स और प्यारे बच्चों, आपका स्वागत और अभिनंदन। सब बच्चे, सबसे पहले तो मैं सारे बच्चों को बहुत शुभकामनाएं देना चाहती हूँ, बधाई देना चाहती हूँ कि आप इतने मैचों को जीतकर आज यहाँ जिला स्तरीय इस उद्घाटन समारोह में आए हैं। कितने मैच आपने जीते हैं तो हौसले तो आपके बुलंद हैं ही। और मैं ये भी आपसे कहना चाहती हूँ कि जो बच्चे आज विनर तो को दो टीम खेलती हैं तो विनर हमेशा एक ही टीम होती है और एक टीम हार जाती है, तो जो विनर बनती है उसके हौसले तो बुलंद होते ही हैं।
विशेष सूचना, प्रिय किसान भाइयों, अगर आप खेत की मिट्टी की जांच करवाना चाहते हैं तो दस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक मिट्टी के नमूने दुबे खाद बीज भंडार पर लेकर पधारें। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं नौ छह एक शून्य शून्य सात नौ आठ सात नौ।
पानी की निकासी नहीं होने से सड़क पर भरा पानी, नाराज लोगों ने किया प्रदर्शन। सैंपऊ में जलभराव से जूझ रहे लोग कस्बे के भरतपुर मार्ग पर आए दिन जलभराव होने से लोगों का धैर्य खत्म होने लगा है। सुबह भरतपुर मार्ग पर रहने वाले लोगों के द्वारा पी डब्ल्यू एवं प्रशासन के खिलाफ जमकर प्रदर्शन कर लोगों ने रोष जताया। स्थानीय लोगों के साथ राहगीर एवं वाहन चालकों के साथ जलभराव होने से भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन जिम्मेदारों के कानों में जूं तक नहीं रेंग रही। लोगों का कहना है कि भरतपुर मार्ग से अफसर एवं क्षेत्रीय जनप्रतिनिधियों का भी आगमन रहता है, किसी ने भी इस समस्या के समाधान की जहमत नहीं उठाई है, जबकि स्थानीय लोगों के द्वारा समाचार पत्र के द्वारा कई बार समस्या के समाधान की आवाज़ उठाई जा चुकी है, उसके बावजूद भी नतीजे व परिणाम है। स्थानीय निवासी राधाचरण कुशवाहा ने बताया कि कई विगत दिनों से यहां पानी भरा हुआ है, जिससे सड़क भी जर्जर होती जा रही है। निकलने वाले राहगीरों को सड़क नजर ही नहीं आती है। मनियां से लक्ष्मी नारायण बघेल की रिपोर्ट। योगेश अग्रवाल का एम्स में हुआ चयन। धौलपुर के हाउसिंग बोर्ड निवासी योगेश अग्रवाल पुत्र अशोक कुमार अग्रवाल एडवोकेट ने दो हज़ार सत्रह में R U H S nursing entrance exam में टॉप कर उदयपुर के R N T medical college से चारों साल लगातार प्रथम स्थान प्राप्त कर कॉलेज एवं अभिभावक और शिक्षकों का नाम ऊंचा किया है, जिसके बाद उन्होंने नर्सिंग ऑफिसर की कोचिंग के लिए जयपुर की जेनोमिक कोचिंग में एडमिशन लिया, जिसमें एडमिशन के बाद दो महीने बाद ही उनका नॉर्सेट का एग्जाम था, जिसमें उन्होंने पहली कोशिश में ही ऑल इंडिया रैंक पाँच सौ चौरासी प्राप्त की, जिसकी खबर सुनते ही बधाई देने वाले लोगों का तांता लगा रहा। वह सभी लोगों ने माला पहना कर अपना आशीर्वाद दिया व उज्जवल भविष्य की कामना की, जिसमें योगेश ने अपनी सफलता का श्रेय अपने अभिभावक, गुरुजनों एवं ईश्वर को दिया व धौलपुर जिले का नाम रोशन किया। बिजली गुल, गर्मी फुल। बसईनवाब में अघोषित बिजली कटौती की नई सुबह थोड़ी देर तक बिजली चली, लेकिन उसके बाद अभी शाम तक बिजली नहीं आई, जिसके कारण व्यापारी वर्ग को खासी परेशानी का सामना करना पड़ा। कई दुकानदारों को तो दुकानदारी ठप हो गई। बिजली कटौती के कारण ई मित्र फोटोकॉपी एवं फोटोस्टेट की दुकान है, आज बिल्कुल नहीं ठप ही है, जिसके कारण से ई मित्र पर आने वाले लोगों के काम नहीं हो सके। जैसे स्वास्थ्य बीमा योजना एवं अन्य प्रकार के फॉर्म भरवाने के लिए लोग आए, उन्हें आज निराशा का सामना करना पड़ा, इधर उधर भटकना पड़ा एवं बिजली न होने की वजह से दुकानदारों के कांटे ठप हो गए। वजन तोलने वाले कांटों की बैटरी लगभग दो से चार घंटे के करीब चलती है। अगर उस दरमियान अगर पंद्रह मिनट की चार्जिंग हो जाए तो पूरे दिन व्यापारी वर्ग कांटे से निकाल लेता है, लेकिन आज तो दिन तो कांटों का चार्ज होना संभव ही नहीं हो पाया, जिसकी वजह से दुकानदारों की दुकानदारी बिल्कुल ही ठप रही। इस गंभीर समस्या बसईनवाब ग्रामवासियों ने खासी नाराजगी के साथ विरोध किया। बसईनवाब से मुकेश कुमार झा की रिपोर्ट।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद इकाई बाड़ी उप जिला कलेक्टर राजकीय महाविद्यालय बाड़ी के लिए अतिरिक्त भूमि आवंटन को लेकर उप जिला कलेक्टर को ज्ञापन दिया। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के दिनेश गुर्जर ने बताया कि कार्यकर्ताओं ने कॉलेज में शिक्षा के साथ शैक्षणिक और खेलकूद की अन्य गतिविधियों के लिए राजकीय महाविद्यालय के पास खाली पड़ी सिवायच भूमि को आवंटन करने के लिए उप जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा, जिसमें नगर मंत्री राजकुमार अंदाना ने बताया कि वर्तमान में कॉलेज जितनी भूमि में बना है उसमें केवल शैक्षणिक व्यवस्था ही हो पा रही है। ऐसे में यदि सिवायचक भूमि कॉलेज के लिए आवंटित की जाती है तो इससे कॉलेज के विद्यार्थी एवं अन्य गतिविधियों में भाग ले सकेंगे। नगर अध्यक्ष ऋषभ शर्मा ने बताया कि महाविद्यालय के लिए यह नमी आवंटित की जाए और जल्द से जल्द इसकी चार दीवारी की जाए। ज्ञापन देते समय जिला संयोजक दिनेश गुर्जर, जिला छात्रा प्रमुख काजल परमार, नगर अध्यक्ष ऋषभ शर्मा, नगर मंत्री राजकुमार अंदाना, छात्र संघ उपाध्यक्ष मौसना पठान, संयुक्त सचिव दीप्ति वर्मा, पूर्व नगर मंत्री ओमवीर, अतेंद्र सिकरवार, सुमित पोसवाल, प्रदीप गुर्जर, गौरव शर्मा, दुर्गेश किरण, पूजा प्रीति आदि मौजूद रहे। एम ए सी टी कर्मचारियों ने सांकेतिक धरना देकर ज्ञापन सौंपा। धौलपुर में Rajasthan सरकार के आदेश की अनुपालना में राज्य सरकार के अधीन संचालित समस्त मोटर दुर्घटना दावा अधिकरणों में मंत्रालयिक संवर्ग के पदों का पुनर्गठन किया जाकर इनमें कार्यरत मंत्रालयिक एवं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की राज्य स्तरीय वरिष्ठता सूची बनाई जाकर नियमानुसार बैकलॉग से पदोन्नति नहीं दी जा रही है। समान कार्य समान वेतन के आधार पर उनके परिलाभ नहीं दिलाए जा रहे हैं, जिसको लेकर Rajasthan मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण कर्मचारी एसोसिएशन के बैनर तले धरना प्रदर्शन जिला शाखा धौलपुर की ओर से न्यायालय परिसर में जिला अध्यक्ष हारून खान के नेतृत्व में किया गया। संघ के अध्यक्ष हारून खान ने कहा कि कर्मचारी गण की समस्याओं का निराकरण नहीं किया जा रहा है। मोटर दुर्घटना दावा अधिकरणों में कार्यरत समस्त मंत्रालयिक एवं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों में व्याप्त रोष को देखते हुए Rajasthan मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण कर्मचारी एसोसिएशन द्वारा दिनांक अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार बाईस से अनवरत सभी जिला मुख्यालयों पर मध्याह्न समय डेढ़ बजे से दो बजे तक संचालित धरना दिया जा रहा है। कार्यालय समय में काली पट्टी बांधकर विरोध प्रदर्शन करने का सामूहिक निर्णय लिया गया है। एसोसिएशन के निर्णय के अनुसार यदि शीघ्र ही कर्मचारियों की समस्याओं का निराकरण के संबंध में शासन द्वारा सकारात्मक कार्यवाही नहीं की जाती है तो Rajasthan मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण कर्मचारी एसोसिएशन को मजबूरन उग्र आंदोलनात्मक कदम उठाना पड़ेगा, जिसकी समस्त जिम्मेदारी Rajasthan सरकार की होगी। इस अवसर पर साबिर खान, आदिल खान, अमित कुमार शर्मा, राजकुमार शर्मा, अमित श्रीवास्तव, प्रदीप कश्यप, दीपेंद्र मीणा, ब्रजेश कुमार मुख्य रूप से उपस्थित रहे।
यहाँ धरने पर एकत्रित हुए हैं और धरने का सबसे प्रमुख कारण ये रहा है कि एम ए सी टी की स्थापना से लेकर आज दिवस तक सरकार की ओर से ना तो पदों का सर्जन किया गया है और ना ही डी पी सी को लेकर कोई कार्रवाई, ना तो विधि विभाग कोई कार्य करता है और ना ही जिला लेवल पर जो हमारे न्याय न्यायाधीश महोदय हैं वो इस पर कोई कार्य कर रहे हैं। तो ऐसे में इसको लेकर हमने ज्ञापन दिया है। ज्ञापन हमारी मुख्य मांग यही है, डी पी सी की जावे, समय पर पदोन्नति दी जावे, नए पदों का सृजन किया जावे ताकि सभी को समान कार्य समान वेतन का लाभ दिया जा सके। जब तक सरकार हमारी मांगों को नहीं मांगती है तो हमारा ये धरना प्रदर्शन निरंतर अनवरत चलता रहेगा और अगर इन पर अभी भी ध्यान नहीं दिया गया तो आगे उग्र आंदोलन की कार्रवाई शुरू की जाएगी।
खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, अब आपके शहर धौलपुर में रोटो इलेक्ट्रिक्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के electric e bike, e scooty, e loader आ गया है। हमारा पता बालाजी मोटर्स, राजाखेड़ा रोड पर, तंगावली मोड़, धौलपुर। इंक्वायरी नंबर आठ दो शून्य नौ नौ सात सात छह दो एक। निवेदक सतीश दुबे। एक बार सेवा का मौका जरूर दें। Note, Roito electrics private limited company की बाड़ी, बसेड़ी, सरमथुरा, सैंपऊ, राजाखेड़ा, मनियां, मरैना, बसईनवाब, कंचनपुर आदि जगहों पर डीलरशिप के लिए आप हमसे संपर्क करें। सतीश दुबे, कॉन्टैक्ट नंबर नौ छह एक शून्य शून्य सात नौ आठ सात नौ। ऑल इंडिया डेंटल स्टूडेंट्स की पहली मीटिंग का हुआ आयोजन। All India Dental Students Association Rajasthan state committee की मीटिंग का आयोजन हुआ, जिसकी अध्यक्षता कुणाल और अभिजीत अस्थाना द्वारा की गई। मीटिंग में dental camp, seminar, cultural events, fest के बारे में सभी ने अपने अपने विचार रखे। अभिजीत अस्थाना ने बताया कि Rajasthan की पहली डेंटल ई मैगजीन हम जल्दी पब्लिश करने वाले हैं। डॉक्टर जावेद अख्तर और डॉक्टर रमनजीत कौर ने जल्दी एक डेंटल कैंप लगाने का दिलासा दिया। कुणाल खन्ना ने सभी स्टेट कमेटी मेंबर्स को धन्यवाद दिया। मीटिंग में डॉक्टर जावेद, डॉक्टर रमनजीत, प्रतीक पाटीदार, वोलोभ, नरेंद्र, कोमल, अर्चना, रघुवीर, गौतम, रौनक, प्रशांत, सुजीत, आनंद, शिवम, पल्लव आदि सदस्य मौजूद रहे।
नमस्ते, मैं प्रशांत कुमार मिश्रा, राजस्थान एडसा का स्पोक्स पर्सन। आज राजस्थान एडसा की पहली ऑफिशियल मीटिंग कंडक्ट की गई, जिसमें भविष्य में होने वाली सारी गतिविधियों और जो योजनाएं हैं उस पर चर, विस्तृत चर्चा की गई। जैसे कि हमारे जो योजनाएं हैं, कैंप, फेस्ट और ई मैगजीन्स हैं, और जो आइडियाज़, इनोवेटिव आइडियाज़ लोग हमारे जो मेंबर्स हैं लेके आ रहे हैं, तो हम काम कर रहे हैं।
आने वाले टाइम में हम कुछ समय में Rajasthan की पहली डेंटल ई मैगजीन लॉन्च करने वाले हैं और साथ में कैंप, हम निःशुल्क कैंप लगाएंगे जिसके अंदर जितने भी पेशेंट्स होंगे सबका फ्री में इलाज किया जाएगा। आने वाले कुछ टाइम में हम एक फेस्ट भी करवाएंगे जिसके अंदर बारह कॉलेजेस हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हम सारे बच्चों को जितने हमारे साथ जुड़े हैं सबको एक साथ लेके चलने का वादा करते हैं। आप सबको नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।
Rajasthan शिक्षक संघ राधाकृष्णन का जिला स्तरीय शैक्षिक सम्मेलन कार्यक्रम हुआ संपन्न। Rajasthan शिक्षक संघ राधाकृष्णन धौलपुर का जिला स्तरीय शैक्षिक सम्मेलन V K Tyagi A V M school Ghantaghar road Dholpur में आयोजित किया गया। जिला अध्यक्ष ओम प्रकाश लोधा ने बताया कि इसकी अध्यक्षता मुकेश कुमार गर्ग मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी धौलपुर ने की। विशिष्ट अतिथि दामोदर लाल मीणा मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी धौलपुर, गजेंद्र त्यागी सी ओ स्काउट जिला मुख्यालय धौलपुर, राष्ट्रपति अवार्ड एवं संरक्षक सुरेंद्र सिंह सिकरवार, ए वी एम के संचालक V K Tyagi, Adam Singh A L T scout रहे। कार्यक्रम की शुरुआत मां सरस्वती की दीप प्रज्वलित एवं पूजा अर्चना के साथ की गई। छात्राओं द्वारा मां सरस्वती की वंदना की गई और अतिथि देवो भवः की परंपरा को निभाते हुए अतिथियों का स्वागत एवं सम्मान किया गया। राधा कृष्णन शिक्षिका सेना की जिला संयोजिका आशा शर्मा, जिला मंत्री विजया कुमारी, कुसुमलता जैन, मंजू सिंह, सुनीता शर्मा आदि ने पुष्प गुच्छ भेंट कर अतिथियों का स्वागत किया। मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी मुकेश कुमार गर्ग ने कहा कि शिक्षकों के लिए शैक्षिक सम्मेलन आवश्यक है, इससे शैक्षिक उन्नयन और नवाचारों को बल मिलता है। विशिष्ट अतिथि मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी दामोदर लाल मीणा ने कहा कि शिक्षा विकास की धुरी है, हम सबका ध्यान बच्चों की शिक्षा पर होना चाहिए। सी ओ स्काउट गजेंद्र त्यागी ने बच्चों के चारित्रिक विकास पर बल देते हुए राज्य की गतिविधियों और राष्ट्रीय जम्बूरी की जानकारी दी। राष्ट्रपति अवार्डी सुरेंद्र सिंह सिकरवार ने राधाकृष्णन संगठन की जानकारी देते हुए शैक्षिक समस्याओं के हल करने के लिए सभी को प्रेरित किया। साथ ही विभिन्न वक्ताओं ने अपने अपने विचार प्रस्तुत किए। जिलाध्यक्ष ओम प्रकाश लोधा ने वार्षिक प्रतिवेदन प्रस्तुत किया। संगठन के द्वारा वर्ष भर में प्राप्त एवं अर्जित की गई उपलब्धियों का विवरण सदन में प्रस्तुत किया। ओम प्रकाश लोधा ने संगठन की आगामी एवं महत्वपूर्ण मांग रखते हुए राज्य सरकार द्वारा प्रतिबंधित जिलों से तबादलों पर लगी रोक को हटाने पर बल दिया। मंच के अतिथिगणों द्वारा भामाशाह राजेंद्र सिंह राणा, वी के त्यागी, हरिफूल व्याख्याता नरेंद्र कुमार राजपूत व्याख्याता देवेंद्र कुमार एवं कार्यक्रम देने वाली छात्राओं आदि सभी को सम्मानित किया गया। कार्यक्रम का संचालन संघ के उपाध्यक्ष सुरेश चंद्र मौर्य ने किया। इस अवसर पर ऋषि प्रकाश अग्रवाल, प्रदीप कुमार त्यागी, नरेंद्र राजपूत, मनोज कुमार सोनी, रणबीर सिंह सिकरवार, सुभाष सिंह परमार, जगदीश प्रसाद मौर्य, दयाशंकर अध्यापक, मोहन सिंह मीणा, अशोक कुमार शर्मा, थान सिंह, जसवंत सिंह, राजेंद्र सिंह राणा, लाखन सिंह, कपिल देव, संत कुमार शर्मा, मोहन सिंह कुशवाहा, महेंद्र प्रताप सिंह, बलवीर सिंह परमार, जितेंद्र कुशवाहा, भूरी सिंह, मुकेश चंद बघेल, कोमल सिंह भास्कर, वासुदेव प्रसाद त्यागी, रामदास झमन सिंह, ओम प्रकाश पारोदिया, बलीचरण रावत, घनश्याम मिश्रा आदि कई उपस्थित रहे।
अगस्त दो हज़ार उन्नीस में बजट घोषणा के बाद सैंपऊ कस्बे में प्राइमरी स्कूल की पुरानी बिल्डिंग में गवर्नमेंट कॉलेज शुरू हुआ था। कॉलेज के शुरू हो जाने के बाद से अब तक लेक्चरर की नियुक्ति नहीं होने से नाराज स्टूडेंट्स ने गुरुवार को एस डी एम ऑफिस पर जमकर नारेबाजी की। उन्होंने एस डी एम ललित मीणा को शिकायत पत्र देकर कॉलेज में लेक्चरर की कमी पूरी करने की मांग की। छात्र संघ अध्यक्ष नितेश कुमारी ने बताया कि government college first year, second year और थर्ड ईयर में पाँच सौ आठ स्टूडेंट्स अध्ययनरत हैं। वह दस से पंद्रह किलोमीटर दूरी का सफर तय करने के बाद कॉलेज में पढ़ाई के लिए आते हैं। एस डी एम को दी गई शिकायत में बताया गया है कि उनके कॉलेज में विद्या संबल योजना के तहत दो लेक्चरर लगाए गए हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट पी जी कॉलेज में व्यवस्था संभालने के लिए एक महीने तक हिंदी की लेक्चरर सुमन वर्मा को प्रिंसिपल के तौर पर लगाया गया है, जिनका कार्यकाल तीस सितंबर को पूरा हो जाएगा। छात्र छात्राओं ने बताया कि गवर्नमेंट कॉलेज में अभी तक कोई भी स्थायी फैकल्टी नहीं है। इसके अलावा पॉलिटिकल साइंस, सोशल साइंस, अंग्रेजी और मनोविज्ञान के लेक्चरर नहीं होने से छात्र छात्राओं की पढ़ाई पटरी से उतर चुकी है। एस डी एम ऑफिस के बाहर प्रदर्शन करते हुए छात्र छात्राओं ने बताया कि अगर उनकी लेक्चरर लगाने की मांगें पूरी नहीं की गई तो सभी छात्र छात्राओं का भविष्य अंधकार में चला जाएगा। एस डी एम को दिए गए शिकायत पत्र में छात्र छात्राओं ने मांग नहीं माने जाने पर कड़ा कदम उठाने की चेतावनी दी है। धौलपुर के कोतवाली पुलिस ने बुधवार शाम को एक बजरी माफिया को गिरफ्तार किया है। आरोपी दो महीने पहले नाकेबंदी के दौरान चंबल बजरी से भरा ट्रैक्टर छोड़कर फरार हो गया था। इस पर पुलिस ने वन्य जीव अधिनियम के तहत ट्रैक्टर को जब्त कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी थी। सागरपाड़ा चौकी प्रभारी जगदीश चंद्र ने बताया कि करीब दो महीने पहले नाकेबंदी के दौरान सुप्रीम कोर्ट से प्रतिबंधित चंबल बजरी से भरे एक ट्रैक्टर ड्राइवर को रोकने का प्रयास किया गया। नाकेबंदी को देखकर बजरी से भरे ट्रैक्टर को छोड़कर ड्राइवर मौके से फरार हो गया। इस पर पुलिस ने वन्यजीव अधिनियम के तहत ट्रैक्टर को जब्त कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी थी। चौकी प्रभारी ने बताया कि पुलिस ने मामले में आरोपी की पहचान कल्याण पुत्र आसाराम गुजर निवासी बिछिया के रूप में की। आरोपी की पहचान होने के बाद पुलिस ने उसकी तलाश शुरू कर दी थी। मामले को लेकर कोतवाली थाना प्रभारी अनिल जसोरिया ने बताया कि बुधवार शाम को पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि फरार बजरी माफिया कल्याण गुजर अपने गांव बिछिया आया हुआ है। सूचना पर सागरपाड़ा चौकी पुलिस को दर्ज के लिए मौके पर भेजा गया, जहां से पुलिस उसे गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार किए गए माफिया से पुलिस पूछताछ में जुटी है। जगह जगह गूंज रहे मां के जयकारे, भक्ति में हुआ बस्ती का माहौल। सरमथुरा कस्बे सहित आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों में इन दिनों नवरात्रि बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है। सुबह से लेकर शाम तक माता के जयकारे व भजन सुनाई दे रहे हैं, जिससे कस्बे में भक्ति में माहौल बना हुआ है। इस बार लोगों में नवरात्रि का काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। नरेश नाज द्वारा पल्लवित अंतर्राष्ट्रीय महिला काव्य मंच अहमदाबाद की मासिक ऑनलाइन प्रारंभ हुई। सर्वप्रथम सरस्वती वंदना को अपने कोकिल कंठ से कविता पंत ने गाकर गोष्ठी का आगाज किया। सभी को मां वीणा पाणी से आशीर्वाद मिले, ऐसा उनका भाव रहा। तत्पश्चात मध्य इकाई कार्यवाहक अध्यक्ष मीरा जगनानी ने हिंदी पखवाड़ा पर मां हिंदी की गोद है अनमोल के शब्दों संग मां हिंदी का दुलार किया। मीरा जगनानी ने प्रांतीय अध्यक्ष मंजू महिमा एवं जिलाध्यक्ष मधु सोसी के जेठ के अवसान पर शोक व्यक्त किया। मंच की ओर से दिवंगत आत्मा की शांति की प्रार्थना की गई। मां दुर्गा का पर्व नवरात्रि व दशहरा की भावी शुभकामनाएं प्रेषित की। अल्पना पुनेठा को कार्यक्रम संचालन की बागडोर सौंपी। सचिव ममता सिंह ने हिंदी तुम सर्वज्ञ हो मेरे लिए, समुद्र सा उफान हो तुम ही शान हो, बहुत ही सुंदर शब्द लिए। हिंदी ही हिंदी नजर आई। डॉक्टर प्रणव भारती मुख्य अतिथि की भूमिका में पटल पर उपस्थित हुई। आपका स्नेह पाकर सभी आह्लादित हो रहे थे। उपाध्यक्ष लीना खेरिया जी ने खूबसूरत गजल सुनाया। जग जीतते हैं वो जिनमें जोश है जुनून खुमारी है, गजलों की संजीदगी इनकी खूबी है। प्रणव भारती जी ने गजलकारा कहकर नवाजा। रक्तदाता दिलीप मीना ने रक्तदान कर बचाई अजनबी की जान। सरमथुरा के सपुरा गांव की रहने वाली सरिता पत्नी रवि कुमार की डिलीवरी होने वाली थी। जैसे ही वह करौली हॉस्पिटल लेकर गए, जांच करने पर लाया कि मरीज में हीमोग्लोबिन मात्र छह दशमलव एक ग्राम रह गया है। मरीज के पति ने दो माह पहले ही ब्लड डोनेट किया था, इसलिए वह रक्त देने में सक्षम नहीं थे। घर में और कोई भी बी पॉजिटिव ब्लड देने वाला नहीं था। तभी उमरेहा निवासी दिलीप सिंह कुछ काम से हॉस्पिटल गए हुए थे। उनकी मुलाकात मरीज के परिजन रवि कुमार से हुई। रवि कुमार बड़े उदास बैठे थे। दिलीप ने उनसे कारण पूछा तो उसने बताया कि पत्नी को ब्लड की जरूरत है, घर में कोई देने वाला नहीं है। हालांकि दिलीप ने कभी पहले ब्लड डोनेट नहीं किया था, इस कारण रक्तदान करने में वह भी डर रहे थे। इसी कारण उन्होंने रक्तदाता लोकेंद्र मीना को कॉल करके केस की जानकारी दी। लोकेंद्र ने केस को वेरीफाई कर दिलीप को कहा कि आप वहीं हो, आप रक्तदान कर दो, किसी की जिंदगी बच सकती है। दिलीप ने तुरंत अपने जीवन का पहला रक्तदान कर मरीज को जीवन दान दिया। रक्त मिलने पर रवि कुमार ने रक्तदाता दिलीप मीना का आभार व्यक्त किया और वादा किया कि कभी भी किसी को करौली में ब्लड की जरूरत हो तो मुझे कॉल कर देना, मैं देने को तैयार हूं। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। लंपी पीड़ित गोवंश हेतु बजरंग दल द्वारा बनाया गया आइसोलेट सेंटर। धौलपुर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं द्वारा लंपी वायरस से पीड़ित गोवंशों हेतु रीको क्षेत्र में आइसोलेट सेंटर बनाया गया, जहां कार्यकर्ताओं द्वारा शहर में निराश्रित घुमंतु गोवंशों को रखकर उनका उपचार व देखरेख की जा रही है। बजरंग दल के जिला सह संयोजक राम शर्मा ने बताया कि दिन प्रतिदिन शहर में लंपी वायरस से पीड़ित गोवंश की संख्या बढ़ रही है, क्योंकि निराश्रित घुमंतु गोवंश जब लंपी वायरस से ग्रसित हो जाती हैं तो वह आसपास घूमने वाले गोवंशों को भी इस वायरस से ग्रसित कर देते हैं। इसकी रोकथाम के लिए बजरंग दल द्वारा श्री राम गौ सेवा धाम के नाम से हरिनिवास प्रधान और नगर परिषद के सहयोग से रीको क्षेत्र में स्थित कोल्ड स्टोर सदर थाने के पास आइसोलेट सेंटर बनाया गया है। नगर परिषद द्वारा संचालित एम्बुलेंस के सहयोग से गोवंश को आइसोलेट सेंटर लेकर आते हैं। धौलपुर की एक नई पहचान बनाएंगे। जिला गौ सेवा प्रमुख चंद्र प्रताप, प्रखंड संयोजक नरेश कुमार, शुभम श्रीवास्तव, नवल राम नरेश, शिवम, विजेंद्र, रविंद्र, विकास, विशाल, सचिन, ऋतिक आदि कार्यकर्ता अपनी सेवा दे रहे हैं और कोई सेवा दे सकता है उसका तहे दिल से स्वागत है।
आज ग्राम पंचायत पुरानी छावनी के लोगों ने दिया कलेक्टर को ज्ञापन। ग्राम पंचायत पुरानी छावनी से पचगांव को जोड़ने वाली सड़क को थर्मल प्लांट के अधिकारी कर रहे हैं बंद, जो कि राजा महाराजाओं के समय से है, जिससे ग्रामीणों को बहुत परेशानी होगी। आज गांव के सैकड़ों युवकों ने यूथ कांग्रेस जिला अध्यक्ष नीरू पंडित के नेतृत्व में कलेक्टर को बताया कि हमारे गांव से पचगांव को जाने वाली सड़क जो सौ साल से पुरानी सड़क है और ग्रामवासी उसी सड़क से होकर निकलते रहते हैं, उसके बावजूद थर्मल प्लांट के अधिकारी जबरदस्ती उस सड़क को बंद कर रहे हैं, जिस पर सभी ग्रामवासियों ने कलेक्टर से मिलकर उनको ज्ञापन दिया और उनसे निवेदन किया कि सड़क को यथावत चालू रहने दिया जाए और सरकारी खातों में भी ये सड़क बहुत पुराने समय से है। इस अवसर पर यूथ कांग्रेस जिला अध्यक्ष नीरू पंडित, सुनील जगरिया व ग्राम पंचायत सरपंच प्रतिनिधि मरिया मेहमना, रिंकू बोहरे, वरुण शर्मा, भोले यादव, टीटू पंडित, पिल्लू जगरिया, सत्येंद्र यादव, विशाल जगरिया, अब्बी विनीत, राहुल व सैकड़ों ग्रामीण वासी मौजूद रहे। अवैध हथियार सहित एक गिरफ्तार। जिला पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह के द्वारा जिले में चलाए जा रहे अवैध हथियारों के खिलाफ धरपकड़ अभियान के तहत आज सरमथुरा थाना प्रभारी देवेंद्र कुमार शर्मा के नेतृत्व में टीम गठित कर दो माह पूर्व हत्या के प्रयास के मामले में फरार चल रहे एक आरोपी को अवैध हथियार सहित गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। साथ ही इस संदर्भ में थाना प्रभारी देवेंद्र कुमार शर्मा ने बताया कि लगभग दो माह पूर्व हत्या के प्रयास के मामले में फरार चल रहे आरोपी अतिबल पुत्र प्रेम सिंह जाति ठाकुर निवासी पीपरेट को एक अवैध देसी कट्टा व दो खाली कारतूस सहित गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। कार्यवाही में थाना प्रभारी देवेंद्र कुमार शर्मा, आंगाई चौकी प्रभारी Purushottam Sharma, constable Om Prakash, constable Harendra Kumar, constable Bhanwar सहित अन्य उपस्थित रहे। सरमथुरा से विष्णु सोनी की रिपोर्ट। पीड़ित परिवार को प्रदान किया सहायता राशि का चेक। मुख्यमंत्री सहायता कोष से मृतकों को चार लाख और घायलों को मिली चालीस हजार की सहायता राशि। धौलपुर में जिले के मनियां कस्बे में मकान गिरने से हुए हादसे के पीड़ित परिवार को मुख्यमंत्री सहायता कोष से चार लाख रुपए और पीड़ित परिवार के दो सदस्यों के घायल होने पर चालीस हजार रुपए की सहायता राशि का चेक जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल ने जिला अस्पताल पहुंचकर प्रदान किया। इस दौरान राजाखेड़ा विधायक रोहित बोहरा, जिला पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह भी मौजूद रहे। जिला कलेक्टर ने कहा कि संकट की इस घड़ी में राज्य सरकार और जिला प्रशासन पीड़ित परिवार के साथ खड़ा है। पीड़ित परिवार की हर संभव मदद की जा रही है। पीड़ित परिवार के स्थायी रूप से रहने की व्यवस्था ग्राम पंचायत भवन में की गई है तथा राशन का सामान भी उपलब्ध करवा दिया है। पीड़ित परिवार को मनियां में स्थायी आवास के लिए भूखंड आवंटित किया जाएगा। साथ ही इंदिरा आवास योजना के अंतर्गत भवन की भी व्यवस्था करने की कोशिश करेंगे। इस दौरान अतिरिक्त जिला कलेक्टर सुदर्शन सिंह तोमर, उपखंड अधिकारी भारती भारद्वाज, प्रमुख चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर समरवीर सिंह सिकरवार सहित अन्य उपस्थित रहे। फायरिंग कर हत्या का प्रयास करने के मामले में तीन साल से फरार आरोपी गिरफ्तार। धौलपुर पुलिस अधीक्षक धर्मेंद्र सिंह एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बचन सिंह मीणा के निर्देशन में Rajasthan मुख्यालय जयपुर द्वारा पुराने मामलों में वांछित अपराधियों के विरोध अभियान चलाया जा रहा है। अभियान को लेकर विजय कुमार सिंह वृत्ताधिकारी वृत्त धौलपुर ग्रामीण सैंपऊ के निकटतम सुपरविजन में हत्या के प्रयास में लगभग तीन वर्ष पुराने मामले में फरार चल रहे सुधीर व योगेश जाति ठाकुर निवासी पिदावली थाना कंचनपुर को गिरफ्तार करने में थाना अधिकारी हेमराज शर्मा उप निरीक्षक थाना कंचनपुर के नेतृत्व में थाना स्तर पर एक विशेष टीम का गठन किया गया, जिस पर टीम ने कार्यवाही करते हुए सैंपऊ महादेव मंदिर से गिरफ्तार किए गए गिरफ्तार किए गए मुलजिमों से पूछताछ की जा रही है। यह मुलजिम घटना से ही फरार चल रहे थे। बाड़ी से सतीश शर्मा की रिपोर्ट। राष्ट्रीय पोषण माह के उपलक्ष्य में आंगनवाड़ी केंद्र डोंगरपुर में मेले का आयोजन। धौलपुर में महिला एवं बाल विकास विभाग तथा आकांक्षी जिला कार्यक्रम के अंतर्गत नीति आयोग की सहयोगी संस्था पिरामल फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान में राष्ट्रीय पोषण माह का आयोजन धौलपुर खंड पंचायत सादिकपुर के आंगनवाड़ी केंद्र डोंगरपुर के गांव में पोषण जागरूकता मेले का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में गर्भवती व धात्री महिलाएं एवं किशोरी बालिकाओं के लिए पोषण विषय एनीमिया मुक्त भारत एवं चिरंजीवी योजना पर गहन चर्चा करके लोगों को जागरूकता प्रदान की गई। साथ ही इस कार्यक्रम के दौरान गर्भवती और धात्री महिलाओं एवं किशोरी बालिकाओं को उनके पौष्टिक आहार से संबंधित पौष्टिक तत्वों की जानकारी साझा की गई।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।